Hey everyone it's Prince here I hope आप लोग अच्छे होंगे यार, मज़े में होंगे स्टैक की सीरीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे, काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट पढ़े, काफ़ी सारे क्वेश्चंस पढ़े। कुल मिलाकर छः सात वीडियो और आएगा। आज हम लोग देखेंगे Queue data structure ठीक है? अभी तक मैं सोच रहा था कि इसको अलग रखते हैं बट उतना भी बहुत बड़ा और वास्ट डेटा स्ट्रक्चर नहीं है। I was like stack and queue अपन साथ में प्रोनाउंस करते हैं। इसको साथ में रखते हैं, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा, आपको एक Playlist में मिल भी जाएगा, ठीक है? इसके बाद एक वीडियो और आपको उस Playlist में मिलेगा। प्लीज़ आप Playlist को जरूर चेक करना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है स्टैक एंड Queue Playlist के नाम से, तो आप प्लीज़ उसको चेक जरूर कर लो एक बार, ठीक है? हम लोग समझते हैं Queue data structure क्या होता है। अगर जिन लोगों ने स्टैक की सीरीज़ को स्टार्टिंग से देखा तो उनके लिए Queue बहुत बड़ी चीज़ नहीं लगने वाली है, बिकॉज अब छोटे छोटे मॉडिफिकेशंस आएंगे। देखो हमने जितना भी बेसिक और एडवांस टॉपिक था, ग्राफ, ट्री, ये सब बड़े बड़े टॉपिक्स हमने कवर कर लिए आसानी से, तो हमें उसमें कोई प्रॉब्लम आई नहीं। तो इसमें क्या प्रॉब्लम आने वाला है, बस ये समझो कि बहुत ही हद तक ये एक, एक ही थ्योरेटिकल लेक्चर होने वाला है। बाद बाकी हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस करेंगे और क्वेश्चंस के थ्रू समझेंगे सारे कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे कहना है, कैसे अपन उसको अप्रोच करते हैं, सब कुछ, ठीक है? तो चलो स्टार्ट करते हैं। Queue क्या होता है। देखो बहुत ही सिंपल है यार, अगर आपसे कोई पूछे तो घबराने वाली बात नहीं है। आप ऐसा समझो ये होता है फीफो। फीफो बोलो तो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो पहले आया उसको वो पहले जाएगा, ठीक है? मतलब फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाला सिस्टम है। स्टैक में क्या होता था याद करो, जो पहले आता था वो तो बॉटम में जाके बैठ जाता था, फिर उसके बाद एंट्री हुआ, फिर वो वहाँ बैठा, फिर और जो लास्ट में आया वो सबसे पहले आउट होता था, ठीक है? बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। लेट सपोज टेन जो है वो सबसे पहले इंसर्ट हुआ, तो अगर निकलना होगा तो वो सबसे पहले निकलेगा, फिर ट्वेंटी इंसर्ट हुआ, फिर थर्टी, फिर फोर्टी। तो अब हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बैक साइड से इंसर्ट कर रहे हैं एंड फ्रंट साइड से हम लोग एलिमेंट को बाहर निकाल रहे हैं, ठीक है? द ऑपरेशन जब हम लोग एलिमेंट को pop करते हैं किसी डेटा स्ट्रक्चर से, then in this case we call it as queue, sorry D queue operation, ठीक है? एंड अगर हम लोग इंसर्ट कर रहे हैं देन इन Queue, ठीक है? E insert, E stand for insert, ऐसा आई से होता है, बट देखो याद करने के लिए अपन ऐसे याद करते हैं, डी स्टैंड्स फॉर डिलीट, तो डी Queue, ठीक है? मतलब Queue में से हम लोग एलिमेंट को डिलीट कर रहे हैं, ई मतलब और इन Queue बोले तो हम लोग Queue में से Queue में एलिमेंट को इंसर्ट कर रहे हैं, राइट? यहाँ तो कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो इसमें ना कुछ बहुत ही रॉकेट साइंस नहीं है, आपको सिंपल सिंपल पूछा जाएगा, जो आपको Queue में स्टार्टिंग में दिख रहा है वो आपका फ्रंट एलिमेंट हो गया, जो एंड में दिख रहा है वो आपको रियर एलिमेंट हो गया, ठीक है? आपसे बोल सकता है कि आप ऐसा फंक्शन बनाओ जो कि फ्रंट एलिमेंट को प्रिंट करे Queue में, या फिर रियर एलिमेंट को प्रिंट करे Queue में, ठीक है? अब आप बोल सकते हैं रियर मतलब कि पीछे, फ्रंट मतलब कि आगे। सब इंग्लिश का टर्म है यार, मतलब इसमें कुछ डेटा स्ट्रक्चर तो मुझे फील ही नहीं हो रहा है। अपन जो भी चीज़ करते हैं वो एस टी एल के बेसिस पे करते हैं, ठीक है, जिसका लेक्चर आपको नेक्स्ट वीडियो मिल जाएगा। मतलब क्या Playlist जरूर चेक करना, आपको तभी चीज़ें समझ में आएगी आप कैसे इंटरलिंक कर पाओगे। अभी जैसे कि आपको बोला जाए कि size बताओ, ठीक है, इस size बोले तो क्या कि इस Queue में हम लोग का कितना एलिमेंट प्रेजेंट है, तो इसमें टोटल चार एलिमेंट प्रेजेंट है, काइंड ऑफ थिंग्स। चलो अब एक चीज़ समझते हैं, queue in S T L. अगर हम एस टी एल की बात करें, मतलब कि standard template library C plus plus में जो कि आता है कि हम लोग डायरेक्टली Queue को कैसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो कुछ नहीं करने का, Queue नाम का फाइल को इंपोर्ट कर लेने का, दैट्स कॉल्ड इंक्लूड। हम लोग Queue इंट टाइप का डेटा स्ट्रक्चर, मतलब इंट टाइप का डेटा रहेगा, दैट्स वाई हमने इंट यहाँ पे डाला, और Queue बोले तो उस Queue का नाम, तो एक Queue बन गया हमारे पास, दैट्स कॉल्ड Queue, ठीक है। यहाँ पे है फ्रंट, यहाँ पे है रियर। अब Queue डॉट push टेन करेंगे तो टेन इंसर्ट होगा यहाँ से, देन ट्वेंटी, ट्वेंटी इंसर्ट होगा, देन थर्टी, तो थर्टी इंसर्ट होगा। अगर हमें बाहर निकालना है एलिमेंट को तो इट्स टेन को यहाँ से बाहर निकलेगा। समझ में आ रहा है कैसे काम कर रहे हैं चीज़। लेट सपोज आपको बोला जाए, अब देखो जो फंक्शंस होते हैं वो क्या होते हैं, Queue डॉट push, ठीक है। तो मैंने यहाँ ना Queue डॉट push टेन, मतलब कि push करो टेंथ को Queue के अंदर। Queue डॉट pop, अगर हम pop करते हैं इट मीन्स कि वो Queue में से एलिमेंट को निकालेगा। अब देखो निकालने का क्या सिस्टम है, जो पहले आया वो पहले निकलेगा, इट मीन्स कि फ्रंट में से निकल जाएगा। तो अब जो Queue बचा वो क्या बचा, ट्वेंटी एंड थर्टी, ठीक है, ये काइंड ऑफ ऐसा समझ सकते हो। फिर तो Queue डॉट फ्रंट, अगर Queue डॉट फ्रंट की बात करें तो रिजल्ट क्या आएगा, ट्वेंटी, क्यों, बिकॉज फ्रंट पे तो ट्वेंटी है। Q dot back, Q dot back की बात की जाए तो थर्टी, बिकॉज बैक में थर्टी है पीछे साइड। अब बात करते हैं Queue डॉट एम टी, अगर Queue डॉट एम टी की बात की जाए, ठीक है, अगर इसका वैल्यू ट्रू आता है इट मीन्स कि Queue जो है एम टी है, इट मीन्स कि उसमें कोई भी एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है। Queue डॉट size की बात की जाए तो अभी राइट नाउ इस Queue का size है टू, इट मीन्स कि टोटल उस एलिमेंट Queue में कितने एलिमेंट प्रेजेंट है। सिंपल, कुछ रॉकेट साइंस लगा क्या, नहीं, बस कॉन्सेप्ट क्या था, जो पहले आया वो पहले निकलेगा, फीफो, ठीक है, first come first in first out, simple है, कोई रॉकेट साइंस नहीं। सेम जैसे स्टैक में यूज़ होते थे फंक्शंस, उसी तरह इसमें भी इनबिल्ट फंक्शंस बने हुए हैं जो कि एस टी एल का पार्ट है, आपको यूज़ करने आ जाएगा, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। एक छोटा सा चीज़ आपको मैं बता देता हूँ यहाँ पे, बस ऐसे प्रैक्टिस के लिए मैंने आपको ये करवा रहा हूँ। आपको फटाफट क्विक रिप्लाई करना, कॉपी पेन मत दिमाग लगाओ, ये सब कुछ याद करने का चीज़ नहीं है यार, आपको खुद पे खुद समझ में आ जाएगा कैसे अपन मूव कर रहे हैं, ठीक है। मैं आपको चार पाँच क्वेश्चन कराऊंगा, आपको Queue और स्टैक सब क्लियर हो जाएगा। अभी तक मोस्ट प्रोबेबली स्टैक बहुत लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर मैं Queue डॉट फ्रंट की बात करूँ, इसका आंसर आएगा वन, बिकॉज क्यों, क्योंकि फ्रंट में वन है, ठीक है। अगर मैं Queue डॉट pop pop की बात करूँ तो एक एलिमेंट आउट हो जाएगा, तो इस बार Queue बचा सिर्फ ये बचा ना। अगर Queue डॉट size की बात की जाए तो Queue डॉट size है यहाँ पे फोर, ठीक है, क्योंकि एक एलिमेंट pop हो गया। Queue डॉट empty false, ठीक है, क्यों, बिकॉज Queue जो है empty नहीं है, उसमें एलिमेंट है। Queue डॉट रियर, रियर मतलब कि बैक, बैक का एलिमेंट क्या है यहाँ पे फाइव। अगर Queue डॉट pop की बात की जाए तो डन, एक एलिमेंट और pop कर दिए, तो फ्रंट से हमेशा pop होगा, ये ध्यान रखना। Queue डॉट फ्रंट, फ्रंट की बात की जाए तो इस बार three, Q dot size, size की बात की जाए थ्री। आई होप आपको ये समझ में आया। अब इससे ज़्यादा स्टैक में, इससे ज़्यादा स्टैक और Queue में कुछ नहीं है। अब जो है चार पांच क्वेश्चन है, फिर स्टैक और Queue आपका खत्म हो गया, जो कि मैं आपको इंटरव्यू लेवल के क्वेश्चंस करवाऊंगा, जिससे कि आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाए कि हाँ इससे ऊपर कुछ नहीं आता इंटरव्यू में जनरली, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।